हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में आपको मैं एक्सप्लेन करने जा रही हूँ assignment of chapter number 2, class 10th maths NCERT। सबसे पहले देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, find a quadratic polynomial whose sum and product of the zeros are given. इसमें हमें क्या देखिए क्या दिया हुआ है, सम ऑफ द रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स दे रखा है, आपको क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल फाइंड करना है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाने के लिए हम किस मेथड का यूज़ करते हैं उसी को हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। तो चलिए देखते हैं, हमारे पास सम ऑफ द रूट्स है माइनस एट बाई थ्री, ये मैं आपको ए पार्ट बता रही हूँ, और प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स है फोर बाई थ्री। ये दो चीज़ें हमें पता है, हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनानी है। तो बहुत सिंपल है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाने के लिए हम यूज़ करते हैं formula x square minus S x plus P, जहाँ पर S means sum, P means product. तो हमें सम और प्रोडक्ट की वैल्यू यहाँ पे पुट कर देनी है। तो देखिए ये बन गया x square minus sum of the roots है minus eight by three into x plus product of the roots है फोर बाई थ्री। ये देखिए इसको हम और थोड़ा सॉल्व कर लेंगे, X square plus eight by three x plus four by three, ये हमारी इक्वेशन आ गई। इसको हम थोड़ा सा और मॉडिफाई कर सकते हैं 3 से मल्टीप्लाई करके, तो ये बन जाएगा three x square plus eight x plus four. This is our quadratic polynomial. और अगर आप इसको ज़ीरो कर देंगे ऐसे तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी। तो इस तरह से हम बाकी के पार्ट्स भी कर सकते हैं, क्योंकि हमें सम ऑफ द रूट्स दिया है, प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स दिया है, तो हमने सिंपली ये वाली इक्वेशन यूज़ करनी है इसमें। अब देखिए जैसे इसका बी पार्ट है, बी पार्ट में सम ऑफ द रूट्स है minus two root three, product of the roots है माइनस नाइन, तो ये भी हम इसी तरह से कर सकते हैं। तो देखिए इसके लिए इक्वेशन बन जाएगी सीधे। अब हम लिखते हैं x, x square minus sum of the roots minus two root three into x plus product of the roots जो है माइनस नाइन। तो देखिए ये हो जाएगा x square plus two root three into x minus nine. ये हमारी इक्वेशन आ गई है। इसी तरह से हम बाकी के सारे पार्ट सॉल्व कर सकते हैं। तो आपने बाकी के सभी पार्ट सॉल्व करने हैं और अगर कोई डिफ़िकल्टी होगी तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अब इसके बाद देखिए question number 2। Question number 2 में लिखा है find the zeros of the quadratic polynomial and verify the relation between the zeros and the coefficients. इसमें हमें क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल जो दे रखा है पहले इसके ज़ीरोज़ निकालने हैं। ज़ीरोज़ निकालने का मतलब है हमें इसके रूट्स निकालने हैं और फिर हमें जो रिलेशन है रूट्स का उसको वेरीफाई करना है। तो सबसे पहले देखिए ज़ीरोज़ निकालने का मतलब है हमें इक्वेशन देखनी है। जैसे इक्वेशन है x square plus seven x plus twelve. देखिए हमारी इक्वेशन है x square plus seven x plus twelve. अब हमें इसके रूट्स निकालने हैं, तो हम रूट्स निकालने के लिए देखेंगे कि हम इसको फैक्टराइज किस तरह से कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे तीन टर्म्स हैं, तो इसमें हम splitting the middle term use करके फैक्टराइजेशन करेंगे। 12 के हमने दो फैक्टर्स चूज़ करने हैं जिससे कि आपको ऐड करके 7 मिल जाए, क्योंकि सेंटर पर हमारे पास 7 है इसलिए। तो जो भी हमारे पास कांस्टेंट टर्म होता है, जैसे यहाँ पर ये कांस्टेंट टर्म है, तो कांस्टेंट टर्म के हमें दो फैक्टर्स ढूंढने हैं जिसको ऐड करके या सब्ट्रैक्ट करके जो मिडिल वाला टर्म है वो आ जाए। अब देखिए 12 के फैक्टर्स कई तरह से हो सकते हैं, जैसे 1 इंटू ट्वेल्व भी 12 होता है, 2 इंटू सिक्स ये भी 12 होता है, 3 इंटू फोर ये भी 12 होता है। अब हमें देखना है कि कौन सी पॉसिबिलिटी में हमें 7 मिलेगा। फर्स्ट वाले केस में देखिए 12 और 1 को ऐड करोगे 13 होता है और 12 माइनस वन इज़ 11, तो 7 नहीं मिल सकता, तो हम इसको नहीं लेंगे। सेकंड वाला केस 2 प्लस सिक्स एट हो गया, 2 माइनस सिक्स फोर हो जाएगा, ये भी नहीं लेंगे। Third case 3 plus four is 7, तो थर्ड केस में देखिए 3 और 4 को ऐड करके हमें मिडिल टर्म वाला कोफिशिएंट मिल रहा है, तो हम यहाँ पर इस वाले को यूज़ करेंगे। इसका मतलब 12 के हमने दो फैक्टर्स कौन-कौन से लेने हैं, 3 और 4। तो अब देखिए हम 3 और 4 का यूज़ करते हैं। अब हमारी इक्वेशन बन जाएगी x square plus three x plus four x plus twelve. अब कॉमन लेंगे फर्स्ट टू टर्म्स में से, देखिए एक्स स्क्वायर है यहाँ पर, और इधर है थ्री एक्स है, तो दोनों में एक्स कॉमन है, एक्स हमने कॉमन ले लिया। फर्स्ट वाले टर्म में एक्स स्क्वायर में से एक्स बाहर ले लिया तो अंदर एक्स रह जाएगा, प्लस थ्री एक्स में से एक्स बाहर ले लिया तो अंदर रह जाएगा थ्री। अब देखिए प्लस बाद के जो दो टर्म्स हैं इसमें से हम कॉमन लेते हैं। अब इसमें से देखिए हम क्या कॉमन लेंगे, इसमें से हम ले लेते हैं फोर कॉमन, तो अंदर आ जाएगा एक्स, क्योंकि फोर एक्स में से फोर बाहर ले लिया, एक्स अंदर रह गया, प्लस ट्वेल्व में से अब हमने फोर बाहर लेना है, तो ट्वेल्व में से फोर बाहर लेने का मतलब है ट्वेल्व को फोर से डिवाइड करना है, तो ट्वेल्व को फोर से डिवाइड करेंगे हमारे पास आ जाएगा थ्री। तो ये देखिए हमारे पास थ्री आ गया। अब इसमें आपने एक चीज़ और देखनी है कि जो ये जो दो टर्म्स हैं ब्रैकेट के अंदर ये एक जैसे होने चाहिए। अगर हमारे ये दो टर्म्स सेम नहीं बन रहे हैं इसका मतलब कि कहीं पर हम गलती कर रहे हैं फैक्टराइज करने में। अब हम कॉमन लेंगे, एक्स प्लस थ्री दोनों में है तो एक्स प्लस थ्री कॉमन आ गया और अंदर फर्स्ट टर्म में से एक्स रह जाएगा प्लस और जो बाद का टर्म है इसमें से फोर रह जाएगा। ये देखिए, तो अब हमारे पास ये दो फैक्टर्स आ गए। अब हमें इसको इंडिविजुअली सॉल्व करके x की वैल्यू निकालनी है। तो अब हम x निकालते हैं। देखिए x कैसे निकालेंगे हमें पता है, दोनों को हमने ज़ीरो के इक्वेट कर देना है। तो पहले x plus three को ज़ीरो के इक्वल करेंगे तो x की वैल्यू आ गई माइनस थ्री। दूसरी में x plus four, इसको हमने ज़ीरो के इक्वल करना है, यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर उधर चला जाएगा, माइनस फोर। अब हमारे पास x की दो आंसर्स आ गए, minus three and minus four. अब हमने क्या करना है, ये जो दो आंसर्स आए x की दो रूट्स आए, जिसको आप x zeros भी बोल सकते हैं। अब हमें चेक करना है कि सम ऑफ द रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स जो है हमारे इक्वेशन का वो वही है जो यहाँ से आ रहा है। अब देखिए पहले हम इस x की दो वैल्यूज़ को ऐड करेंगे, मतलब हम सम फाइंड करना चाह रहे हैं। सम कितना हो जाएगा, देखिए माइनस थ्री माइनस फोर, हमने दोनों को ऐड करना है, ये बन गया माइनस सेवन। और प्रोडक्ट कितना आ रहा है, प्रोडक्ट मतलब हमने x की दोनों वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई करना है, तो एक है माइनस थ्री और दूसरा है माइनस फोर। अब हम दोनों को मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो हमारा आंसर आ गया माइनस और माइनस मल्टीप्लाई होता है प्लस हो जाएगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, हमारा प्रोडक्ट आ गया ट्वेल्व। अब देखिए यहाँ पर हमारे दो आंसर्स आए, सम आया माइनस सेवन और प्रोडक्ट आया ट्वेल्व। अब हमने अपना यही आंसर इक्वेशन से निकालना है, सम ऑफ द रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स का फॉर्मूला लगा के। तो चलिए देखते हैं।
हमारी इक्वेशन ये है x square plus seven x plus twelve. अब इस इक्वेशन में सम ऑफ द रूट्स का फॉर्मूला क्या होगा? सम ऑफ द रूट्स होता है minus b upon a. Minus b upon a means minus b क्या होता है? एक्स का कोफिशिएंट। एक्स का कोफिशिएंट कितना है हमारी इक्वेशन में देखिए, सेवन है। सेवन अपॉन ए मीन्स जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, एक्स स्क्वायर के आगे कुछ नहीं है, मीन्स वन है, ये आ गया, तो ये बन गया माइनस सेवन। अब इस इक्वेशन से सम ऑफ द रूट्स आ गया माइनस सेवन। अब प्रोडक्ट कितना आएगा? प्रोडक्ट का फॉर्मूला होता है सी अपॉन ए। तो देखिए सी मीन्स कांस्टेंट टर्म जो है ट्वेल्व, और ए होता है एक्स स्क्वायर के आगे जो लिखा है, एक्स स्क्वायर के आगे कुछ नहीं है, मीन्स वन है। तो प्रोडक्ट की वैल्यू देखिए कितनी आ गई, ट्वेल्व। अब देखिए यहाँ से हमारा सम कितना आया, माइनस सेवन, और प्रोडक्ट आ गया ट्वेल्व। और यही हमने नीचे भी फाइंड आउट किया था अपने दो आंसर्स को ऐड करके मल्टीप्लाई करके, तो ये देखिए सेम आ गया, मीन्स ये वेरीफाई हो गया है। तो वेरीफाई करने का मतलब यही होता है। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन ऐसे आपको दिया था कि verify the relation between the zeros and coefficients. Zeros and coefficients का मतलब यही होता है, जीरोज हो गए जो उसके रूट्स आए, जो दो आंसर्स आए एक्स के, उसको हमने चेक करना है अपनी इक्वेशन में सम ऑफ द रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स का जो फॉर्मूला है उसके साथ। अब इसको ऐसे भी पूछ सकते हैं कि verify the sum of the roots and product of the roots, verify करो। उसका भी मतलब यही होगा कि आपने सम ऑफ द रूट्स और product of the roots find करके उसको चेक करना है कि हमारी इक्वेशन से भी वही आंसर आ रहा है या नहीं आ रहा है। इसी तरह से हम इसके बाकी के पार्ट्स भी करेंगे, बाकी के पार्ट्स भी सेम ऐसे ही सॉल्व होंगे। अब जैसे क्वेश्चन नंबर थ्री है, थर्ड क्वेश्चन में देखिए हमारी इक्वेशन है six x square minus three. अब सबसे पहले हमें इसके ज़ीरोज़ निकालने हैं। ज़ीरोज़ निकालने का मतलब वही है, इसको फैक्टराइज करना और फिर हमें रिलेशन वेरीफाई करना है, मतलब सम ऑफ द रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स वाला। अब ये कैसे होगा फैक्टराइज? अब देखिए इसमें यहाँ पे दो ही टर्म्स हैं, तो हम इसमें देखते हैं कि थ्री दोनों में कॉमन आए, क्योंकि सिक्स जो है उसको थ्री से डिवाइड करेंगे तो टू आ जाता है। तो हम ऐसे कर सकते हैं, अगर हमने थ्री कॉमन ले लिया तो अंदर बच गया two x square minus one, ये हो गया। अब इसमें देखिए थ्री तो बाहर कॉमन है ही, टू एक्स स्क्वायर, अब इसको हमने किसी एक चीज़ का होल स्क्वायर बनाना है। अब होल स्क्वायर कैसे बनाएंगे? जो टू है, टू किसका स्क्वायर है? टू जो है वो रूट टू का स्क्वायर है और एक्स तो एक्स ही है हमारे पास, तो टू एक्स स्क्वायर को हमने किसी का होल स्क्वायर बनाना है। होल स्क्वायर मीन्स ऐसे, तो हमने इसको root two x whole square कर दिया, माइनस वन जो है ये तो वन का स्क्वायर ही होता है, ये हो गया ऐसे। अब देखिए हम इसको सॉल्व कर रहे हैं, पहले हम बाकी का कंटेंट इरेज कर देते हैं।
तो हमारा ये आंसर आ गया थ्री ऐसे ही रहेगा। अब ये बन गया हमारे पास A square minus B square. देखिए ये ए स्क्वायर है, ये बी स्क्वायर है। अब हमने यहाँ पर A square minus B square का फॉर्मूला लगाना है और हमें पता है A square minus B square होता है A plus B into A minus B. तो ए प्लस बी में क्या लिखेंगे हम, root two x plus one, और ए माइनस बी में हम लिखेंगे root two x minus one, ये लिख देंगे। अब हमें रूट्स निकालना है, मीन्स हर एक को ज़ीरो के इक्वेट करना है। थ्री का कांस्टेंट टर्म है, इसको हम कुछ नहीं करेंगे, हमने इन दोनों को ज़ीरो के इक्वल करके एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो सबसे पहले देखिए root two x plus one equals to zero, तो रूट टू एक्स ये हो जाएगा वन उधर चला जाएगा माइनस वन, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी minus one by root two. तो हमारा एक आंसर आ गया एक्स का। अब हम इसी तरह से दूसरे से आंसर निकालेंगे। अब देखिए दूसरा पार्ट है हमारे पास root two x minus zero, इसको इक्वेट करेंगे root two x minus one equals to zero. यहाँ से रूट टू एक्स वन के इक्वल आ जाएगा, एक्स आ जाएगा वन बाई रूट टू। अब देखिए हमारे दो आंसर्स आ गए, एक्स की value minus one by root two और उधर आ गया एक्स की value plus one by root two. अब हमने इन दोनों से सम ऑफ द रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स निकालना है। तो देखिए बहुत सिंपल है। अब सम ऑफ द रूट्स मतलब इस वैल्यू को और इस वैल्यू को प्लस कर लो। अब देखिए ये है minus one by root two और इधर है plus one by root two, तो दोनों कैंसिल हो जाएंगे, मतलब हमारी सम की वैल्यू आ जाएगी ज़ीरो। प्रोडक्ट कितना आएगा, दोनों को मल्टीप्लाई करना है, तो minus one by root two को मल्टीप्लाई करना है वन बाई रूट टू के साथ। अब देखिए वन बाई रूट टू के साथ ये मल्टीप्लाई होगा, देखिए वन बाई रूट टू, तो देखिए नेगेटिव साइन ऐसे ही रहेगा, ऊपर वन वन सा वन और नीचे root two into root two कितना बन जाएगा, रूट फोर बनेगा वो। पहले रूट टू इंटू टू कर लोगे अंदर, रूट फोर मतलब हो गया टू, तो मतलब प्रोडक्ट की value minus one by two आ गई, सम आ गया ज़ीरो। अब हमने अपने इक्वेशन में चेक करना है क्या इक्वेशन से भी हमें यही मिलेगा। देखिए हम, हमारे पास इक्वेशन क्या थी, six x square minus three थी। यहाँ देखते हैं हमारी इक्वेशन थी six x square minus three. अब इस इक्वेशन में से सम क्या हो जाएगा, minus b by a minus b upon a, माइनस बी मतलब एक्स का कोफिशिएंट। अब इसमें एक्स वाला टर्म तो है ही नहीं, मीन्स वो ज़ीरो है तो ज़ीरो हो गया। प्रोडक्ट होता है c by a, c means constant term, यहाँ पे थ्री के साथ माइनस का साइन लगाया तो हम माइनस थ्री लेंगे सी को। ए होता है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, ये हो गया सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, माइनस वन बाई टू, तो प्रोडक्ट आ गया माइनस वन बाई टू। अब देखिए हमारे पास ये जो दो आंसर्स आए, ये इधर से भी यही दो आंसर्स आए हैं हमारे पास। यहाँ देखिए, ये देखिए सम हमारे पास आया ज़ीरो, प्रोडक्ट आया माइनस वन बाई टू, और इधर से भी हमारे पास यही दोनों आंसर्स आए। इसका मतलब हमने ये वेरीफाई कर दिया है। तो I hope कि आपको समझ आ गया होगा कि हमने कैसे सॉल्व करना है और क्या करना है इसमें। तो सभी क्वेश्चंस में ऐसे ही करना है इसमें। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर फोर अब मैं आपको सिर्फ फैक्टराइज करके बता देती हूँ, आपको पता चल जाएगा कि आगे कैसे सॉल्व होगा। अब देखिए ये है four x square plus eight x, factorise करना है। अब इसमें हम कॉमन क्या ले सकते हैं, देखिए फोर दोनों में हो सकता है और एक्स भी हो सकता है, मीन्स फोर एक्स कॉमन आ गया। अब फर्स्ट टर्म में एक्स रह जाएगा और एट एक्स में से फोर एक्स बाहर ले लिया, एट में से फोर बाहर ले लेंगे मीन्स एट को फोर से डिवाइड कर देंगे टू, और एक्स तो बाहर है ही, ये बन गया। अब हमने फैक्टराइज करना है तो एक बार इसको ज़ीरो करोगे, एक बार इसको ज़ीरो करोगे, तो एक बार आपको एक्स की वैल्यू ज़ीरो मिल जाएगी और दूसरे पार्ट से आपको एक्स की वैल्यू आ जाएगी माइनस टू। ठीक है, तो ये देखिए हमारी दो एक्स की वैल्यू आ गई। अब हमने वही करना है, सम ऑफ द रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स, और उसको अपनी इक्वेशन से चेक करोगे वो इक्वल आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव भी ऐसे ही होगा सेम, इसमें आपने पहले फैक्टराइज करना है। देखिए फैक्टराइज करना मैं आपको बता देती हूँ, ये है y square minus two y minus eight. अब इसमें हमने देखना है माइनस एट के फैक्टर्स, माइनस एट के ऐसे दो फैक्टर्स ढूंढने हैं जिससे हमें माइनस टू मिल जाए। अब देखिए फोर टू ज़ा एट होता है, फोर और टू, अगर हम फोर और टू को मल्टीप्लाई करते हैं तो एट मिलता है, फोर और टू को माइनस करते हैं तो टू मिल जाएगा। अब हमने देखना है साइन कौन सा लगाएंगे। अब एट के आगे माइनस का साइन है, इसका मतलब कि फोर और टू में से एक नंबर हमने माइनस में लेना है, तभी माइनस का साइन आएगा। अब हमने देखना है जो बीच वाला टर्म है, इसमें बीच वाले टर्म में टू के साथ नेगेटिव है, मतलब कि हमारा जो फोर और टू को सॉल्व करके आंसर आ रहा है उस आंसर में माइनस आना चाहिए। माइनस कब आएगा? जब बड़े नंबर के साथ माइनस लगा देंगे, तो फोर के साथ माइनस लगाएंगे और टू के साथ प्लस लगा देंगे हम। यहाँ पर साइन का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम प्रॉपर साइन यूज़ नहीं करेंगे तो हम फैक्टराइज नहीं कर पाएंगे। अब इसको फैक्टराइज करते हैं, देखिए ये बन जाएगा y square minus two y की जगह अब हमारे जो माइनस फोर और प्लस टू को हम लेंगे, means minus four y plus two y और लास्ट में है माइनस एट। ये हो गया हमारे पास।
अब हमने इसको आगे सॉल्व करना है। अब दोनों में से कॉमन ले लेते हैं y, अंदर बच गया y माइनस फोर और बाद के जो दो टर्म्स हैं इसमें से हम कॉमन ले लेते हैं टू। देखिए हमने टू कॉमन ले लिया तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, पहले वाले पार्ट में से y रह जाएगा माइनस एट वाले में से टू कॉमन ले लेंगे फोर रह जाएगा। अब देखिए फाइनली ये हमारे पास इक्वेशन आई। अब y माइनस फोर दोनों में है तो हमने y माइनस फोर को दोनों में से कॉमन ले लिया, अंदर बचा y, इधर बचा प्लस टू, ये हमारा आंसर आ गया। देखिए फैक्टराइज करना इंपॉर्टेंट है। अब आपने वही करना है, दोनों को अलग अलग ज़ीरो के इक्वल करना है। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा y फोर और दूसरे पार्ट से आपको मिल जाएगा y माइनस टू। फिर हमने दोनों को सम करना है और प्रोडक्ट करना है और उसको इक्वेशन से चेक करना है। तो इस तरह से मैंने आपको ये जो असाइनमेंट थी हमारी चैप्टर नंबर 2 की, ये हमने पूरी डिस्कस कर ली है। आई होप आपको समझ आया होगा। अगर कुछ डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। Thank you.